प्राइवेट अस्पतालों में लगातार ऑक्सीजन गैस की कमी की वजह से तमाम मरीज हाल बेहाल भी हो रहे हैं और कुछ लोगों की मौतें भी बड़ी तेज़ी से हो रही हैं। ऑक्सीजन बड़ी तेज़ी से कम होती है और तब जब ऑक्सीजन उनको नहीं मिलती, ऐसे मौके पे प्राइवेट अस्पताल के तमाम डॉक्टर्स और मालिक ये बोलते हैं कि अपने मरीज़ को ले जाइए, हमको गैस नहीं मिल रही। इस संबंध में रोज़ मेरे पास सैकड़ों की संख्या में लोगों के फ़ोन आ रहे हैं और जब मैंने इस संबंध में दो गैस के मालिकों से बात किया तो ऑक्सीजन गैस प्लांट चलाने वाले उन दोनों मालिकों ने बताया कि हमारे ऊपर ड्रग इंस्पेक्टर का बड़ा दबाव है कि चाहे कोई भी मरे, प्राइवेट अस्पताल में आपको ऑक्सीजन नहीं देना है, आप केवल सरकारी अस्पतालों में दें। इस संबंध में आज मैं वो वर्तमान समय में जो ड्रग इंस्पेक्टर चार्ज लिए हुए हैं, उनसे जब मैंने वार्ता की तो उन्होंने कहा कि मैंने किसी पे रोक नहीं लगा रखी है और अगर किसी पे रोक नहीं लगा रखी है तो फिर ये गैस क्यों नहीं दे रहे हैं। हालांकि उन लोगों ने यही कहा कि रोक लगा रखी। मैं ऑक्सीजन गैस प्लांट चलाने वाले लोगों से ये अनुरोध करता हूँ कि लोगों की जान बचाइए और लोगों को ऑक्सीजन गैस उपलब्ध कराइए प्राइवेट अस्पतालों में भी, या जो लोग अपने घर में अपने पेशेंट को रख कर क्वारंटाइन करके गैस की ज़रूरत है उनको भी देने का काम करें। अगर आपके ऊपर ड्रग इंस्पेक्टर या कोई दबाव डालता है कि नहीं केवल सरकारी अस्पताल में दीजिए, प्राइवेट अस्पताल में नहीं दे दीजिए, तो जिलाधिकारी लखनऊ को इस संबंध में सूचना करें, हमें भी सूचना करें और उस पर हम जिला प्रशासन से बात करके फिर कार्रवाई कराने का काम कराएंगे। और आप लोगों को लोगों की जान बचानी है, इसलिए लोगों को गैस ज़रूर उपलब्ध कराने का कष्ट करें। मेरा विनम्रता से आपसे अनुरोध है, हाथ जोड़ करके विनती भी है कि सब लोगों को गैस ज़रूर उपलब्ध कराने का काम करें जिनको ज़रूरत है।